यह बाइबल इन्वानियर का हिंदी प्रकरण है 251 दिन आत्मिक युद्ध जीतना दुखद तस्वीर अविस्मरणी है बहुत से लोगों की तरह पिछले वर्ष मैं रोया जब मैंने तीन वर्षी एलन कुर्डी के छोटे देह को समुद्र के किनारे पड़े देखा वह अपने भाई और मा के साथ लूब गया था जब उसका परिवार सीरिया में युद्ध से भाग गया था वर्तमान यूरोपियन शरनार्थी विवाद का एक बड़ा कारण है युद्ध पिछले पांच वर्षों में सीरिया में ग्रह युद्ध में दो लाग से अधिक लोग मारे गए इराक में दयेश ने हजारों निर्दोशों की जान ले उनमें से बहुत से मसीही है और दस हजार लोगों को वहां से हटा दिया फिर से उनमें से बहुत से मसीही है ये अतियाचार हिंसा के तीक्षन और भयानक घटनाएं हैं जो समाज के हर स्थर में घटी हैं वे आपस में लडेंगे प्रतियेक अपने भाई से और हर एक अपने पड़ासी से लडेगा नगर-नगर में और राजी-राज में युद्ध छिडेंगे मीडिया में लगभग हम हर दिन युद्ध के आतंख को देखते हैं हम ऐसे एक विश में रहते हैं जो नियमित रूप से भातिक युद्ध के और अधिक भयानक हतियारों को विक्सित कर रही है इन हतियारों में पंगु करने, हतिया करने और नष्ट करने की सामर्थ है लेकिन यह युद्ध पूरी तरह से भौतिक नहीं है जो मामले इसे उठाते हैं जिसे राजनीतिक और मीडिया दोनों जानती है ये पूरी तरह से नैथिक और आत्मिक हैं जैसा कि भौतिक युद्ध एक गंबीर ग्लोबल मामला है वैसे ही पौलूस प्रेरित के अनुसार आ गलत अर्थ नहीं है जो कि बताया है कि यह सरल बिना लड़ाई और संघर्ष का एक जीवन प्रदान करता है जल्द ही या थोड़े समय बाद हर विश्वासी खोजता है कि मसीही जीवन एक युद्ध भूमी है ना कि एक खेल का मैदान इस युद्ध में हम ना किवल बुराई के द्वारा हारने के लिए बलकि अच्छाई के साथ बुराई पर जय पाने के लिए बुलाए गए हैं रोमियों 12 का 21 हमें युद्ध में जीतने के लिए हत्यार दिये गए हैं पौलूस लिखते हैं हम शरीर के अनुसार नहीं बजन सहिता 106 का 16-31 प्रार्थना का हत्यार बजन सहिता के लेखक मुसा की लीरर्शिप और सेवकाय को याद करते हैं कुछ लोग परमेश्वर के द्वारा मुसा और हारून को शक्तिशाली रूप से इस्तिमाल किये जाने पर इर्शा करने लगे उन्होंने च्छावने में मुसा के और यहुआ के पवित्र जन हारून के विशय में डाह की। और हमें बताया गया है कि अबराहाम के लिए यह सत्यनिष्ठा गिना गया। भजन सहिता 106-31, प्रार्थना का सक्तिशाली हतियार आपके लिए उपलब्द है, अपने परिवार, मित्र और उन सभी के लिए प्रार्थना करो, जिन के लिए प्रार्थना करने के लिए आत्मा आपको उठ्साहित करता है, खाली स्थान में खड़े रहिए और दूसरों के प्रार्थना करने के लिए धनिवाद आपने एक अंतर पैदा किया है। पॉलोस जानते थे कि आत्मिक युद्ध के साथ दिमाग का युद्ध है। अलग चीज के बारे में सूच रहे थे। वहाँ पर एक संस्कृती के लड़ाई चल रही थी। विचारों दर्शन शास्त्र और विश्व के प्रती नजरिये की लड़ाई। पॉलोस सक्री रूप से इस लड़ाई में जुड़ गए कि उन स्पर्धा करने वाले विचार दर्शन शास्त्र और विश्व के प्रती नजरिये को लें और उन्हें कैद करके मसीह का आग्याकारी बनाए। पॉलोस ने लिखा विश्व सिधान्तवादी नहीं है, यहाँ पर कुत्ता कुत्ते को खाता है, विश्व सही उचितरीती से नहीं लड़ता, लेकिन हम उस तरह से नहीं जीते या अपनी लड़ाईयां नहीं लड़ते, कभी नहीं करते थे और कभी नहीं करेंगे, हमारे व हमारी लड़ाई के हथियार शारिरिक नहीं पर गड़ों को ढढ़ा देने के लिए परमेशुर के द्वारा सामर्थी हैं इसलिए हम कलपनाओं का और हर एक उंची बात का जो परमेशुर की पहचान के विरोध में उठती है खंडन करते हैं और हर एक भावना को कैद करके मसीह का आग्याकारी बना देते हैं और तयार रहते हैं कि जब तुम्हारा आग्यापालन पूरा हो जाए तो हर एक प्रकार की आग्या उलंगन को डंडित करें पॉलूस जिन हतियारों का इस्तिमाल करते हैं उनमें देव्य सामर्थ है मजबूत गड़ों को ढढ़ा देने की मसी से जुड़े होने से उनकी सामर्थ आती है और प्रभू ने उन्हें अधिकार दिया है मुझे यह उत्साहजनक बात लगती है कि कुछ लोगों ने पॉलूस के बारे में कहा जब वह सामने होता है तो वह देह का निर्बल और वक्तव्य में हलका जान पड़ता है किन्तु ज दो ऐसा कहते हैं वह यह समझ रखे कि जैसे पीट पीछे पत्रियों में हमारे वचन हैं वैसे ही तुम्हारे सामने हमारे कार्य भी होंगे तुलना करना नश्ट हो जाता है यह या तो आप में घमन लाता है या आपको उदास करके नीचे ले आता है दूसरे मसीहियों के प्रेम और एक दूसरे को उत्साहित करने कोई कोशिश करनी चाहिए क्योंकि हम आत्मिक लड़ाई एक साथ लड़ते हैं धनिवाद हो परमेशुर का सुसमाचार का प्रचार करने के लिए आपको बहुत प्रभावी दिखने की आवशक्ता नहीं है नहीं आपको एक उलेखनी वक्ता होने की आवशक्ता है पॉलुस की सामर्थ मसी के सुसमाचार से आई थी उनकी इच्छाथी सुसमाचार का प्रचार करना उन लोगों के सामने जिन्होंने पहले कभी नहीं इसे सुना था आखिरकार यह मसी का संदेश है जो आपकी संस्कृति को बदल देगा यह विश्व में सबसे सक्तिशाली संदेश है यह जीवन बदलने वाला है यह संस्कृति बदलता है यह विश्व को बदलता है उधारन के लिए हर बार जब आप एक मित्र को ईशू के बारे में बताते हैं उन्हें चर्च में आमतरित करते हैं या उन्हें अलफा में लाते हैं तब आप सुसमाचार के शक्तिशाली हत्यार के साथ आत्मिक लड़ाई में जुड़ जाते हैं परमेश्वर मेरी सहायता कीजिए कि हर विचार को कैद करके आपका आग्याकारी बनाओ और मुझे साहस दीजिए कि मजबूत गड़ों को नश्ट करने के लिए सुसमाचार के शक्तिशाली हत्यार का इस्तिमाल करूँ अगले वर्ष लीडर्शिप कांफरेंस 2017 में हमें विश्व भर से हजारों मसीही लीडर्स का स्वागत करने का समान मिलेगा यहाँ पर कुछ बहुत ही शक्तिशाली है कि सौ से अधिक देशों के लीडर्स एक साथ आ रहे हैं अराधना करने में और एक ही उद्देश के लिए यह शाया भविश्वक्ता इस परकार की एकता को पहले ही देखते हैं वह निरंतर उनके विरुद्ध भविश्वाने करते हैं जो परमेश्वर तुम्हारे उद्धार करता को भूल गए हैं वह दमस्कस, कश और मिश्र के विरुद्ध परमेश्वर के न्याय की गोशना करते हैं किन्तु आज का हमारा लेखांश आशा की एक किरण के साथ समाप्त होता है उस समय मिश्र देश के बीच में यहवा के लिए एक वेदी होगी वह मिश्र देश में सेनाओं के यहवा के लिए चिन्ह और साक्षि ठहरेगा और जब वे अंधेर करने वाले के कारण यहवा की दोहाई देंगे तब वह उनके पास एक उधार करता और रक्षक भेजेगा और उन्हें मुक्त करेगा तब यहवा अपने आपको मिश्रियों पर प्रगट करेंगे और मिश्र उस समय यहवा को पहचानेंगे वे यहवा की और फिरेंगे और वह उनकी विनिति सुनकर उनको चंगा करेंगे वह आगे कहते हैं मिश्री और अशूर वासी आधुनिक विश्व में इराकी एक साथ अराधना करेंगे मिश्री अशूर वासीयों के संग मिलकर अराधना करेंगे अन्य जातियों का परिवर्तन यशाया ने पहले ही देख लिया था वह ऐसे एक समय को देखते हैं जब इसराइल के लोगों के अतिरिक्त दूसरे परमेशुर की और फिरेंगे वह उनकी प्रार्थनाओं को सुनेंगे और उन्हें चंगा करेंगे विभिन देशों के लोग एक साथ आकर परमेशुर की अराधना करेंगे यह एकता महान आशिश को लाएगी वह एक ऐसे समय को पहले से देख लेते हैं जब मिश्र से परमेशुर के लोग इराक और इसराइल एक साथ आकर अराधना करेंगे निशित ही हम एक तरीके से देखते हैं जिसमें यह भविश्वानी पूरी हो गई है जब इन देशों से और दूसरे देशों से मसीही एक साथ आकर अराधना करते हैं किन्तु हम उस दिन के लिए प्रार्थना भी कर सकते हैं, इसका इंतजार कर सकते हैं, जब यह भविश्वानी पूरी तरह से पूरी होगी, जब हर देश, गोत्र, लोग और भाशा से एक बड़ी भीड परमेश्वर के सिहासन के सामने एक साथ अराधना करेंगे, प्रावगा आचार का प्रचार करते हैं, होने दीजिये कि हम अपने जीवन में और हमारे समाज में आपकी विजय को देखें इशु के नाम में। बहुत सहायक हो सकता है, लेकिन बहुत से एमेल लिखना खतरनाक हो सकता है, आज का वचन क्योंकि हमारी लड़ाई के हतिया शारिरिक नहीं, पर गड़ों को धा देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्ती हैं, दूसरा कुरंतियों 10 का चार